हलो फ्रेंट्स वेलकम टो माई यूट्यूब चैनल हर किसी को मुलाइम और चमकदार तवचा चाहिए लेकिन अगर तवचा पर बड़े बड़े पोर्ज हों तो चेहरा बेजान और गंदा लगता है खुले रोम शेद की समस्या आम ही है आईली स्किन वाले लोगों को ये परिशानी ज़ादा होती है उमर के साथ ये विद्र बड़े होने लगते हैं क्योंकि तवचा अपना लचकीलापन छोड़ देती है जिसके रोम शेदों की सर्चना कंजोर होने लगती है कई बार कलत मसाज की वज़े से भी पोर्स जो है वो खुल जाते हैं इसके इलावा तेले गरंथियों से बहुत ज़ादा तेल निकलने बसाश कार से बने खापदार्थ, फास्ट फूड बश्राव का सेवन करने से भी रोम शेद खुलते हैं नेकिन इन कुछ घरेलों नुसकों की मदद से आप अपने रोम शेदों को खुलने से रोग सकते हैं दरासल इन नुसकों को अपनाने की से स्किन में कसा भी आता है जिससे पोर्स छोटे हो जाते हैं चहरे को रोज अच्छे से साफ करें दरासल गंदगी टेल और बैक्टीरिया की वज़े से पोर्स बड़े होते हैं दिन में दो बार सुबह और शाम क्लिंजर से चहरा जरूर साफ करें अंडे का स्फेद भाग तुअचा को टोन कर कसाब लाता है कटोरी में स्फेद एक डाल कर आधा निम्बू निचोड लें फिर मास की तरह 15 मिनट चहरे पर लगा रहने दें बाद में पानी से अपना मूँ धोली जिए बेसन और निम्बू और दही दोस्तों बेसन में निम्बू का रस गुलाब जल दही मिक्स करें और फिर पेस्ट को मास की तरह चहरे पर लगा लीजिए और सुखने के बाद चहरा धोलीजी यह आपकी बहुत हल्प करेगा इसके रावा है आइस क्यूब चहरे पर आइस क्यूब लगाने से चहरे के पोर्स बंध हो जाते हैं अगर बात करें हम टमाटर पैक के तो दोस्तों टमाटर के रस को रूई में डबो कर चहरे पर लगाएं और हलके हातों से मसाज करें 20 मिनट लगा रहने ने बाद में चहरे को धोलीजिए इससे चहरे का कसाब आएगा और टमाटर के गुद्दे में एक चमच चंदन पाउडर और एक चमच लैमन पाउडर मिक्स करके चहरे पर लगा सकते हैं सूखने पर चहरे को धोलीजिए पोर्स की समस्या खतम हो जाएगी शहद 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 कर स्तेमाल आप फेस मास्क की तरह करते हैं शहद में नीमू का रस और चीनी मिलाकर पेस तयार कर लें और चहरे की मसाज़ कर लें और कुछ देर ऐसे ही छोड़ दें बाद में गुनगने पानी से चहरा धूलीजिए आप आउडर वाले दूद में शहर मिक्स करके भी चहरे को चहरे पर लगा सकते हैं यह भी आपकी बहुत हल्प करेगा गुलाब जग अगर आपकी स्किन ओईली है तो पोर्स बंद करने के लिए और चहरे पर तेल साफ करने के लिए कत्थे में रोज वाटर डाल कर लगाएं कत्थे की मात्रा जारा ना हो मसूर के दाने जितने ही होनी चाहिए यह चहरे पर लगाने से आपके पोर्स बंद हो जाएंगे नेक्स्ट है दोस्तों दही दही क्लींजर का काम करती है इससे मुझूद लैक्टिक एसिड पोर्स के पोर्स में फसी गंदगी को साफ करते हैं जिससे स्किन में कसावाता है इससे जुरिया भी कम हो जाती है और बस एक चम्मच दही में 10 मिनट के दे चहरे पर इसे लगा द कर पेस्ट बना लीजिए और फेशल की तरह चेहरे पर लगा लीजिए और चेहरे को हलके हाथों से इसकी मसाज की जिए तीस सेकिंड के बाद चेहरे को धोली जिए इससे मुहासे और ब्लैक हैट्स जो है आपके वह भी खतम हो जाएंगे फलों का रस पाइनैपल और पीच अधिक को जाएंगे और फिर ड्रैक हैंगे और ढुख किसावट होगी आप बहुत सुंदर लगने लग जाएगे इससे आपको बहुत पाइदे होते हैं जाना फाइदे मिलते हैं और उसकी अच्री सुंदर मनती है ग्लोंक होती है तो दोस्तों यह ऐसे चोड़-चोड़ जिसे आप अपनी डेली रूटीन में यूज कर सकते हैं अपनी दोस्तों तक इस वीडियो को पचाए ताकि उनके भी पोर्स की समझ से खतम हो जाए और अगर आपको वीडियो अच्छे लगी है तो लाइक शिर कमेंट करना बलकूल मत भूलेगा और ताकि मेरी नई वीडियो से फटत पूद्ट बीडाख, धिलगा सबक्ना सबस्टर nowhere दो अपनी अदे में झाल與 कर के वाऊ वीडियो अच्छें शॉणर हो क्र के लिगकर समत मुशें ऑार आपको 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 यू